पत्रकारों पर झूठी खबरें, सांप्रदायिक भेदभाव भड़काने के लिए पुलिसिया शिकंजा कसना शुरू हो गया है। पहले Arnab goswami, अमीश देवगन के बाद अब जी न्यूज़ के एंकर Sudhir Chaudhary पर पुलिस की कार्रवाई शुरू हो गई है। इससे पहले की राजनीति और अब की राजनीति में सबसे बड़ा फ़र्क क्या है, आप ये समझ लीजिए। पहले सियासत सिर्फ सियासी लोग यानी राजनेता किया करते थे, अब वही काम मीडिया कर रही है। एंकर राजनीति और राजनेताओं का साथ बड़ी ही चतुराई से दे रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि मीडिया एक माध्यम है लोगों तक सूचना पहुंचाने के लिए, लेकिन मीडिया का ये काम अब नहीं रहा है। मीडिया सिर्फ नफरत और दंगा भड़काने के लिए ये काम कर रही है। पिछले कुछ सालों से टीवी मीडिया से विपक्षी नेताओं का और पार्टियों का चरित्र हनन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। झूठ फैलाने का काम ज़ोरों से किया जा रहा है और अब इस काम में और तेज़ी देखी जा रही है। मसलन जब एक चैनल का एंकर जब ये कहता है कि एक भीड़ सिर्फ मस्जिद के पास क्यों इकट्ठा हुई, तो आप सोच सकते हैं कि ये किस तरह का भाषा है, किस तरह की बात लोगों तक पहुंच रही है। तब ये खबर सांप्रदायिकता के लिए हुई थी। एंकर सीधा सीधा राजनेता और पार्टी का काम आसान कर देता है। ऐसा मुख्य धारा के सभी चैनल कर रहे हैं। वो एंकर रोज़ शाम को आते हैं और कुछ भी बोल के चले जाते हैं और जनता के पास इतना समय कहाँ है कि वो फैक्ट चेक करे। जनता फट से तय कर लेती है कि एंकर जो कह रहा है वो सही कह रहा होगा, भले ही चिल्ला रहा हो मगर सही ही कह रहा होगा। मगर एक एंकर जनता को उस अंधेरे में भेज रहा है। ऐसा ही कुछ दिनों से मीडिया और संस्थानों के एंकर कर रहे हैं कि किस तरह से लोगों की दिमागी हालात में सांप्रदायिक जहर भरता जा रहा है इन एंकरों की वजह से। महाराष्ट्र में रिपब्लिक चैनल के एंकर और मालिक Arnab goswami पर एक चरित्र हनन करने का मामला दर्ज हुआ था। वहीं न्यूज़ 18 के एंकर अमीश देवगन पर भी झूठ फैलाने को लेकर पुलिस ने मामला दर्ज किया था। न्यूज़ के संपादक और डीएनए शो दिखाने वाले Sudhir Chaudhary पर भी केरल की पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। Sudhir Chaudhary का वैसे जेल से पुराना नाता रहा है। इन मामलों के दर्ज होने की सिर्फ एक वजह है, वो है सूचना को गलत तरीके से नफरत भरी प्रचार प्रसार करना और उसे ज़बरदस्ती जनता तक परोसना और देश को सच बताने का ढोंग करना। ये Sudhir Chaudhary हमेशा से करते आ रहे हैं।
इस मामले पर Supreme Court के वरिष्ठ वकील Prashant Bhushan ने भी सोशल मीडिया के माध्यम से ट्विटर पर ट्वीट किया है। फर्जी खबरों से इतनी नफरत फैलाने वाले इन सभी गोदी मीडिया एंकरों को ध्यान में रखना चाहिए। यदि उनके द्वारा किए गए आधे अपराधों के लिए भी मुकदमा चलाया गया तो वो अपना शेष जीवन जेल में बिताएंगे। अब जेल जाएंगे या फिर से नफरत फैलाएंगे, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। Supreme Court तय करेगी, कोर्ट तय करेगा कि कौन जेल जाएगा और कौन बाहर रहेगा। लेकिन एक बात तय है कि इन मीडिया के ज़रिए लोगों में ज़बरदस्त नफ़रत का माहौल फैलाया जा रहा है। आज सांप्रदायिक रंग इतना बढ़ चुका है कि ख़ुद एंकर को नहीं समझ में आ रहा है कि देश में क्या चल रहा है। कभी सब्जी वाले, कभी फल वालों को धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर मारपीट किया जाता है, गाली गलौज किया जाता है। ये सब एंकर के फैलाया गया जाल ही का तो नतीजा है जो आज गरीब तबका भुगत रहा है। Bureau report, The Nation.